नमस्ते विदाथियों, आईए इस वीडियो में आपके पाठ्य पुष्टक अंत्रा में संकलित रितिकाल के कभी पदमाकर जीद्वारारचित दो कभित में से पहली की वेख्या को समझते हैं। पहले पाठ्य का वाचन ओरे बाती कुंजन में गुंजरत भीर भोर ओरे डोर छोरन पे भोरन के हैं गए। कहे पदमाकर सू ओरे बाती गल्यानी छलिया छबीले छेल ओरे छबी छबे गए। ओरे बाती विहग समाज में आवाज होती ऐसे रितुराज के ना आज दिन दुए गए। ओरे रस ओरे रीती ओरे राग ओरे रंग ओरे तन ओरे मन ओरे बन हैं गए। पहले शब्दात को समझिए। और एक मतलब और तरह से यानि कि दूसरे प्रकार से दूसरे तरीके से। गुंजन का मतलब भाग बगीचों को कहा जाता है। गुंजरत का अर्थ है गुंजना, बीर का मतलब समहू या फिर गुरूफ बोर अर्थात भावरा, डोर का मतलब है डाली, छोरन, पेर, अर्थात पेर के डाली, बोरन का मतलब है गुच्छे या गुच्छा या फिर गलियानी गलियानी का मतलब है गाउं की गलिया चलिया चवीले चलिया चवीले का मतलब है आसुंदर नौईवक या फिर नौजवान बिहग का मतलब पक्षी चिरिया समाज मतलब उनकी जो ग्रुफ है समाज सम्हु यानि रितुराज रितुराज का मतलब है वसंत रितु वसंत रितु को रितु का राजा माना जाता है इसलिए यहाँ वसंत रितु के लिए आया है रितुराज विद्यात्यों आप जब विख्या करेंगी तो उससे पहले आपको प्रसंग लिखना है तो प्रसंग आप इस प्रकार लिखेंगे प्रस्तुत कवित या फिर पद रितिकालिन कभी पदमाकर द्वारारचित है इसमें कभी ने बसंद रितु में प्रकृति के सोंदरे का चितरन किया है बसंद रितु के आने से प्रकृति और लोगों के मन में अचानक अदुबुत परिवर्तन आ गया है और कभी उसी का चितरन इस पंक्ति में कर रहा है अब व्यक्या करते हैं कभी पत्माकर जी कहता है कि वसंत रीतू की आगमन के साथ है भाक और बगिचों में बोरों की जो भीर है वो बर गई है बोरों यानि कि जो बोरे हैं उनकी जो समुह है वो अब ज्यादा बर गई है पहले से क्योंकि वहां क्या है तरह तरह के फूल खिल गए हैं चुंकि वसन रितु आ गए हैं तो बाग बगीचों में तरह तरह के फूल खिले हुए हैं ऐसे में बोरों की जो समू है वो पहले से कई ज़्यादा भर गए हैं उसके बाद कह रहे हैं कि और दोर छोरन पर बोरन के हैं गए आगे कभी कहते हैं कि जो पीरों की डालों पर भी क्या है बोर आ गया है यानि कि आम की जो पीर हैं उस पर पहले जो छोटे छोटे फल लगे हुए थे अब उनकी जो आकार है उसमें भी परिवर्तन आ गया है चु फल बन जाएंगे फल के रूप में तयार हो जाएंगे बोरन के हैं गया निकि जो फल के गुच्छे है बंच वह भी अब उनकी जो अकार है वो बर गया है बड़ा दिख रहा है यानि उसमें भी परिवर्तन आ गया है वसन रीतु के आने से इस वसन रीतु की जो मादगता है उसका प्राभाव क्या है बाकी चीजों में भी पढ़ने लगा है निकि वसन रीतु जैसे ही आ गया है प्रकृति में तो परिवर्तन आ ही रहा है पेर पोदों में या भाग बगिचों में तो परिवर्तन दिखी रहा है साधी साध लूरों क चेल और एच्छबी चवेग हैं कभी आगे कहते हैं कि इस वसन रीतु की जो मादगता है उसका प्रावाव सजीले यानि सुन्दर जो नौजवान है उनकी उपर भी परा है क्योंकि अब क्या वसन रीतु के आने से उनकी जो चमक दमक है वो बर गये हैं उनकी चाल डाल में भी परिवर्दन आ गये हैं क्योंकि वसन रीतु के आने से लोगों के मन में है यानिकि इन नौविवकों के मन में भी एक उमंग उनके मन में भर गया है इसलिए इनके चाल डाल भी अब बदल से गये हैं पहले जैसे नहीं रहा है उनके रंग रूप में ब भूमते नजर आते हैं लेकि इन घलियोंं में जोटी चटी गलियों में जोटी से तक फूर नजर आती हैं पहले तो वसं के आपने से लेकिन Tenemos की आनने से यह नोई वग भूम फिर रहे इए उनके चालन डॉल में बहुत कुछ परिवर्तन आगा ए और थाद 은 उनके मन में जो प्रेम बावना है वो भी क्या है बलवती हो गया ने कि वो भी जाग गया है पहले वो ये एसास नहीं कर पा रहे थे लेकिन उनके मन में अब प्रेम की जो बावना है वो भी उमंग ले रहे हैं और आगे कहे रहे हैं कि और बाती बिहक समाज में आवाज अब पक्षियों की बात कर रहे हैं कि कभी कहते हैं कि पक्षियों के जो समू है बिहक समाज का मतलब है पक्षियों के चिरिया है उनके जो समू गुरुफ उसमें भी क्या है अलग ही प्रकार से आवाज आने लगी आने कि यह जो चिरिया है पहले जैसे नहीं रहे अब उनकी आवा में परिवर्तन आ गया है वो भि अलग ही अन्दाज में चहड़ देने लगude जाने लगे है अरथात एंकि जो चाहचाहत एंला बढ़ गए है है वसन-चाहत बढ़ बढ़ गे रहे हैं कि रितु राज है रितु राज अर्थात वसन रितु रितु को जो बाकी छे रितु हैं मनदब पूरे छे रितु हैं भारत में माना जाता है तो इन छे रितु में से वसन रितु को रितु का राजा माना जाता है तो यह जो वसन रितू है इसके आए हुए अभी केवल दो ही दिन बीते हैं और कभी कहरें कि इनके आए अभी दो ही दिन हुआ है आज दिन है दो ही दिन बीते हैं और अभी यह हाल याँ कि अभी इतना परिवर्तर इतना कुछ प्रकरती में मनुश्य में और बागी जो जीव जन्तु हैं उनमें देखने को मिल रहा है तो कभी सोच रहे हैं कि आगे क्या होगा अर्थाद यहाल जो वसंद आगमन के प्रारंब का है ने कि शुरुवाती जो असर है यह तो अभी पुरी तरह जब वसंद के आने पर यह शौबा और कितनी बर जाएगी है कि ने इसका तो स आपएगी जो इनमान ही लगाया जा सकता है कभी करें эфф वसंद आते ही क्या क्या परिवर्थन आने लगा है और रश और रूत और्ड और रग और रंग यह यह सब कुछ में कुछ और ही दिख रहा है सब कुछ पहले जैसए नहीं रहा है वसंद के आते ही राग रंग राग रंग रस रीति आदी में परिवर्तन आ जाता है तथा क्या है औरे तन औरे मन औरे बन हैं गए तथा हमारे जो शरीर है शरीर और मन तन मन तन और मन भी और ही प्रकार का हो जाता है कब वसन रीतू के आने से अर्था तन्दमन में क्या है उत्साह का संचार हो जाता है जो मनुश्य उनके मन में भी उमंग उत्साह का संचार होने लगता है जब वसन रीतू आ जाते हैं तब वसन रीतू यानि की परिकर्टी और मनुशों में एक तरह से चमतकारी परिवर्तन ला देती है तो ये राज क्या है वसन रितु के आने से ही पता चलता है तो ये रही वेक्ष्या अब आब विशेश में भी कुछ विंदू को लिखेंगे जैसा पहला विंदू में आप लिखेंगे वसन के आगमन पर प्रकरती पक्षियों के जो समू है और मनिशों की दुनिया में जो सोंदर संबंदी परिवर्तन आ जाते हैं कभी ने उन्ही का चितरन इन पंक्तियों में किया है और ये अलंकारों के बात करे तो अनुपरास अलंकार का प्रियोग हुआ है जैसे यहां हुआ है बीर बहुरे यहां अनुपरास अलंकार का प्रियोग है शब्दों के दोनो पहला वर्ण बहु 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 का प्रियोग हुआ है उसी तरह से यहां देखे छलिया छबीले छेल है ना छबी छबे यहां और इधर दोनों में अनुप्रास लंकार का प्रियोग किया गया है और एक विंदों अब लिख सकते हैं कि वसंत रीतु का मोहक चितरन इस पंक्ती में हुआ है बाशा की बात करिये तो कभी ने यहां ब्रज बाशा का प्रियोग किया है और इस कविता का जो छंद है वो क्या है वो कवित छंद में लिखा गया है धन्यवाद